Tamil Nadu सरकार ने वेदांता ग्रुप की Tuticorin स्थित Sterlite plant को स्थायी तौर पर बंद करने का आदेश दिया है। Tamil Nadu के डिप्टी सीएम ओ पनीरसेल्वम ने यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि राज्य के प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड को प्लांट की बिजली पानी कनेक्शन काटने के आदेश दे दिए गए हैं। फिलहाल प्लांट की बिजली पानी का कनेक्शन 24 मई से ही काट दिया गया। इस प्लांट के खिलाफ 22 मई को हुए प्रदर्शन के दौरान पुलिस फायरिंग में 12 लोगों की मौत हो गई थी। पनीरसेल्वम ने कहा कि लोगों की मुख्य मांग थी कि प्लांट को बंद कर दिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि मैं ये साफ कर देना चाहता हूं कि Tuticorin का Sterlite plant स्थायी तौर पर बंद हो गया है।